तो दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हम INDIAN OIL CORPORATION के बारे में, जिसके कि क्वार्टर वन के नंबर्स आ चुके हैं। तो चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं कि कंपनी ने इस बार कैसी परफॉर्मेंस की है। आप भी वीडियो की क्वालिटी हाई करके देखिएगा, जिससे आपको क्लियरली दिखेगा और अच्छे से समझ में आएगा। पूरा डेटा रुपीज़ इन करोड़ दिया हुआ है। ये कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट है, कंपनी का नाम है इंडियन ऑयल। तो बात करेंगे हम टोटल इनकम की, जो कि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस और अदर इनकम दोनों को जोड़ के आती है। यहाँ आपके आ, आपको क्वार्टर वन जून 2021 के नंबर मिल जाएंगे, यहाँ पे आपको क्वार्टर फोर के नंबर मिलेंगे एंड यहाँ पे जून 2020 के क्वार्टर वन के नंबर्स मिलेंगे। तो दोस्तों बात करते हैं हम लोग टोटल इनकम की। तो देख सकते हैं आप कंपनी की इस बार इनकम काफ़ी अच्छी रही है, जो कि 1,57,018 करोड़ रुपए की इनकम रही है। प्रीवियस अगर देखेंगे आप क्वार्टर वन जून 2020 में, तब कंपनी की इनकम 90,775 करोड़ थी। तो ईयरली बेसिस पे हमें काफ़ी अच्छा खासा एक हमें जंप देखने को मिल रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही अच्छा जंप हमें मूवमेंट देखने को मिल रहा है। अगर हम क्वार्टर फोर की बात करें, तब कंपनी की जो इनकम थी वो 1,66,319 करोड़ के अराउंड थी। तो दोस्तों देख सकते हैं आप क्वार्टर बेसिस पे हमें एक डिक्लाइन है, बट ईयरली बेसिस पे काफ़ी अच्छा हमें जंप देखने को मिल रहा है। अगर हम बात करें टोटल एक्सपेंसेस की, जो कि इस क्वार्टर के 1.5 लाख करोड़ के अराउंड रहे एक्सपेंसेस। अगर आप देखेंगे मार्च 2020 में 1,55,000 करोड़ के अराउंड थे और जून 2020 में 87,791 करोड़ के अराउंड थे। तो देख सकते हैं जिस तरीके से कंपनी की इनकम बढ़ी है ईयरली बेसिस पे, उसी तरीके से कंपनी के एक्सपेंसेस भी हमें बढ़ते हुए देखने को मिल रही हैं, क्योंकि cost of material consumed company की काफ़ी ज़्यादा हो गई है, होनी भी चाहिए दोस्तों, क्योंकि कंपनी की अगर आप देखेंगे तो इनकम बढ़ रही है। अगर हम बात करें नेट प्रॉफिट की, जो कि यहाँ पे मेंशन है, साफ-साफ देख सकते हैं आप। तो बात करी जाए इस क्वार्टर में कंपनी ने 6,140 करोड़ की ओवरऑल इनकम जनरेट करी है। अगर आप देखेंगे जून 2020 में तो कंपनी की इनकम 2,350 करोड़ थी। तो बहुत ही बेहतरीन हमें जंप देखने को मिल रहा है ईयरली बेसिस पे, जो कि यहाँ पे साफ दिख रहा है हमें। अगर आप बात करेंगे क्वार्टर बेसिस की, तो 9,144 करोड़ की इनकम थी क्वार्टर बेसिस पे, जो कि घट के इस बार 6140 पे आ गई है। बट दोस्तों कंपैरिजन देख सकते हैं आप, ईयरली बेसिस पे काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है कंपनी ने, जो कि साफ उसके नेट प्रॉफिट में शो हो रहा है हमें। अगर हम बात करें अर्निंग पर शेयर की, कि कंपनी का ईपीएस इस बार कितना रहा दोस्तों, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो प्रॉफिट्स का पूरा रिफ्लेक्शन आपको ईपीएस में देखने को मिलता है, जो कि देख सकते हैं आप इस बार के 6.65 रहे और जून 2020 में 2.43 के थे और मार्च में 9.83 के थे। जिस तरीके से प्रॉफिट्स बढ़े हैं उसी तरीके से हमें ईपीएस में भी ग्रोथ देखने को मिल रही है। रिजल्ट दोस्तों मार्केट आवर्स के अंदर आए हैं तो इसका जो भी रिफ्लेक्शन है हमें देखने को मिल चुका है। एक बार मैं डेटा रिफ्रेश कर लेता हूँ तो देख सकते हैं अब हल्की सी तेज़ी है इसके शेयर प्राइस में, ज़्यादा कुछ खास नहीं है और अभी तक 37 लाख शेयर के अराउंड डिलीवरीज उठाई जा चुकी है। तो दोस्तों हमारी ये छोटी सी वीडियो थी INDIAN OIL CORPORATION के ऊपर। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें और आप चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, जय हिंद।